तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। आज है संडे मॉर्निंग और संडे का टाइम चल रहा है, संडे आ चुका है और क्या हाल चल रहे हैं मार्केट के वो बात करेंगे। और नेक्स्ट वीक कल से शुरू होगा और वो जो वीक है वो बहुत इंपॉर्टेंट वीक है क्योंकि परसों जो है यहाँ पे फोर्टीन फरवरी को सीपीआई डेटा आने वाले हैं। तो बात करेंगे मार्केट की सिचुएशन की और क्या अपडेट्स आ रही हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अगर आप मार्केट को देखोगे तो ग्रीन हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम थोड़ा सा बीएनबी को अलग कर दें, मतलब थोड़ा सा हल्का सा वो डाउन है, लेकिन bitcoin अगर आप देखोगे इक्कीस हज़ार आठ सौ के लेवल bitcoin के चल रहे हैं ऑलमोस्ट। कोशिश bitcoin की यही है कि बाईस हज़ार डॉलर फिर से टच किया जाए और हो सकता है आज या कल जो नया वीक स्टार्ट होने वाला है, जो सीपीआई डेटा आने वाले हैं, उससे पहले bitcoin बाईस हज़ार के दर्शन करा दें। वॉलेटिलिटी रहेगी, ये बात आप कंफर्म कर लें, ठीक है, क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल रहता है जब भी सीपीआई डेटा आता है और जब भी एफओएमसी के डिसीजन आते हैं तो बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है, है ना। तो बाईस हज़ार हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं bitcoin जल्दी हमको दिखा सकता है फिर से। और फिफ्टीन थर्टी थ्री डॉलर्स पे इथीरियम है, B N B three zero six dollar पे लेवल चल रहे हैं, गिफ्टो सत्रह परसेंट। मीना की बात कर लें तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है मीना ने, और मीना ने पिछले एक महीने के अंदर अगर हम चार्ट देखें तो एक सौ ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है मीना कॉइन, है ना। तो बहुत ही गजब का प्रॉफिट बना के दिया है इस कॉइन ने। और मैटिक की बात कर लें, वन पॉइंट टू डॉलर पे चल रहा है, एक सौ तीन रुपये पे प्राइस चल रहा है मैटिक का। अब गेनर लिस्ट पे आते हैं तो गेनर लिस्ट पे आते हैं सबसे पहले मीना ही टॉप लीडर बना हुआ है, कल से बना हुआ है, है ना, गेनर लिस्ट के अंदर। उसके बाद चल रहा है लिट कॉइन ट्वेंटी वन परसेंट, डेगो चल रहा है एटीन परसेंट, गिफ्टो सत्रह परसेंट, रोज़ आ चुका है सोलह परसेंट और सिस चल रहा है फिफ्टीन परसेंट। ये है गेनर लिस्ट आज की। और मार्केट कहीं ना कहीं ग्रीन दिख रहा है और कभी भी जो है bitcoin बाईस हज़ार के दर्शन फिर से जो है हमको करा सकता है। तो शुरुआत करेंगे हम Vechain के एक बड़े माइलस्टोन से। VeChain reaches new milestone but will it be enough to beat the bears. अगर आप यहाँ देखोगे एक नया माइलस्टोन हिट कर लिया Vechain ने, और ये जो माइलस्टोन है VeChain total addresses non exceeded the two million mark, है ना। टोटल एड्रेसेस की बात कर लूँ मैं, नॉन एड्रेसेस की, तो वो नंबर हिट हो चुका है टू मिलियन का। On chain performance and market indicator look pretty bearish. एक तरफ Vechain की अभी कुछ ज़्यादा कुछ अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिली है, है ना, लेकिन दूसरी तरफ एक बड़ा माइलस्टोन ज़रूर हिट कर लिया। Great stuff and just the beginning, VeChain will be known the world over.
in the coming years. तो ये जो है टू मिलियन का मार्क यहाँ पे हिट कर लिया वी चेन ने। Vechain two million addresses, two million non addresses है ना, तो एक बहुत बड़ा माइलस्टोन यहाँ पे जो है वी चेन ने हिट कर लिया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे रॉबर्ट कियोसाकी की, जो रिच डैड पुअर डैड के ऑथर हैं। वो हमेशा आप देखो कभी ना कभी उनके ट्वीट आते रहते हैं, कभी bitcoin को लेके, गोल्ड सिल्वर को लेके। तो rich dad poor dad Robert Kiyosaki warn everything will crash, plan to buy more bitcoin. मतलब क्या कह रहे हैं कि आने वाले टाइम में हर चीज़ क्रैश होने वाली, मीन्स क्या क्रैश होने वाला है, और प्लान कर रहे हैं to buy more bitcoin. The famous author of the best selling book Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki has warned that everything will be crash. Everything crash होगा means including gold, silver and bitcoin. However, he sees crashes as buying opportunities, nothing that he will buy more Bitcoin. Robert Kiyosaki reiterates market crash warning. यहाँ पे क्रैश की वार्निंग दे रहे हैं, मार्केट क्रैश की, है ना, uh, चाहे गोल्ड हो सिल्वर हो, और crash is here, everything will crash including price of gold, silver, bitcoin. Do not panic. Good news, I will buy more gold, silver, bitcoin, real money with fake dollar. अब रॉबर्ट कियोसाकी यहाँ पे वार्निंग दे रहे हैं और बता रहे हैं कि बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहेगी क्रैश के अंदर बाय करने की, किसको, गोल्ड, सिल्वर, bitcoin को। अब bitcoin यहाँ से क्रैश होगा या नहीं होगा ये सिर्फ टाइम बताएगा, ठीक है, क्योंकि bitcoin के लिए बहुत ज़रूरी है फरवरी का मंथ और मार्च का मंथ कहाँ तक लेवल हिट करता है। क्या पच्चीस हज़ार हमको इस मंथ या मार्च मंथ तक लेवल दिखते हैं, उससे ऊपर होल्ड करता है या नहीं करता, ये सिर्फ अब डिपेंड करता है bitcoin की परफॉर्मेंस पे, कैसी फरवरी मंथ में परफॉर्मेंस रहती है, है ना। लेकिन रॉबर्ट कियोसाकी आपको पता है उनके ट्वीट्स आते रहते हैं और ये उनका लेटेस्ट कुछ प्लान है कि plan to buy more bitcoin. Next हम बात करेंगे Chinese government launching national blockchain innovation centre. तो चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे कुछ ब्लॉकचेन को लेके जो है यहाँ पे मूवमेंट होता हुआ, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो Chinese government is setting up a national blockchain innovation centre in Beijing to focus on industrial application and major use cases of blockchain technology, है ना। तो ब्लॉकचेन को लेके चाइनीज़ गवर्नमेंट क्या कर रही है आप देख सकते हो यहाँ पे, काफ़ी टाइम के बाद जहाँ क्रिप्टो को, bitcoin को, bitcoin माइनिंग को एक ही न्यूज़ आती थी चाइना से कि यहाँ bitcoin माइनिंग को बैन कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, और काफ़ी टाइम के बाद चाइनीज चाइनीज़ गवर्नमेंट यहाँ पे सेट कर रही है नेशनल ब्लॉकचेन इनोवेशन सेंटर को बीजिंग के अंदर। नेक्स्ट अपडेट आ रही है ऑप्टिमिज्म को लेके। Optimism launches new on chain governance portal by Agora, है ना। अगर आप देखो यहाँ पे जो है कुछ अनाउंसमेंट है और Optimism has announce the launch of the new governance portal. एक पोर्टल यहाँ पे जो है एक तरह से लॉन्च किया है जिसका आप देखो बोल सकते हो Optimism Agora. And the portal built by Agora aim to bring token house vote to full on chain from the previous governance portal. तो एक जो नया पोर्टल आप ये कह लीजिए optimism अगोरा, इसको यहाँ पे जो है अनाउंस किया गया है। And the transition to fully on chain voting, और ये सारी अपडेट्स हैं अगोरा के बारे में, है ना। What is Optimism Agora? Optimism Agora is a part of Optimism Collective, a band of different entities working together to reward public good and dispel the myth that they can not be profitable. अब देखो, जब भी आप ऑप्टिमिज्म को जब भी आप देखोगे बहुत टाइम से आप देखो कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है जनवरी मंथ के अंदर, है ना। और ऑप्टिमिज्म, अगर आप ऑप्टिमिज्म एंट्री बना रहे हैं तो ऑप्टिमिज्म एक ऐसा कॉइन है जो अगले बुलरन में एक अच्छे टारगेट सेट कर सकता है, है ना। मार्केट के अंदर नई करेंसी आई है, कोई ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है ऑप्टिमिज्म को, 2022 में एंट्री हुई है ऑप्टिमिज्म, तो एक नई करेंसी और पोटेंशियल भी दिखाया है इतने कम टाइम के अंदर, है ना। तो ये सारी अपडेट्स हैं ऑप्टिमिज्म को लेके। नेक्स्ट हम बात करेंगे bitcoin के बारे में। 11 फरवरी की डेट, मतलब पिछले जितने भी 11 फरवरी और कल भी 11 फरवरी था, तो bitcoin का प्राइस रहा क्या है 11 फरवरी को, है ना। अगर आप देखोगे यहाँ पे 11 फरवरी 2013 की अगर मैं बात करता हूँ, 2013 की बात करता हूँ, तो 25 डॉलर प्राइस था। 2014 में 660 डॉलर के करीब पहुँच गया और 2015 11 फरवरी को 219 डॉलर, मतलब 25 से 600, 600 से 200, 200 से अगले साल 370 पे पहुंच गया और 2017 में ये 1000 डॉलर का हो गया। इतना बड़ा जंप लगा दिया 2017 में। 18 में उससे भी बड़ा जंप लगा दिया। अगर आप देखोगे यहाँ पे 8000 डॉलर को टच कर लिया एक साल के अंदर। लेकिन अगले ही साल 3000 डॉलर पे प्राइस आ गया। लेकिन 11 फरवरी 2020 को 10,000 डॉलर bitcoin ने हिट किया। उसके बाद के जो नंबर हैं वो बहुत ह्यूज नंबर हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 2021 के अंदर सैंतालीस, फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर 11 फरवरी को हिट कर लिया। 11 फरवरी 2022 को भी 42,000 डॉलर इसका प्राइस रहा और 11 फरवरी 2023 जो कल गया है वो 21,700 पे bitcoin ने अपना लेवल दिखाया। मीन्स अगर मैं 2022 की बात करता हूँ तो पिछले साल bitcoin 11 फरवरी को 42,000 डॉलर पे ट्रेड कर रहा था, एक साल पहले। नेक्स्ट अपडेट है bitgert को लेके। Born to Die game has partner with Bitgert B Rise to integrate integrate Bitgert chain. तो bitgert की बैक टू बैक पार्टनरशिप्स होती जा रही हैं और Born to Die game is a battle between four factions with each gamer contributing.
The gather rare NFT across different mission level and PVP. ये गेम है बॉर्न टू डाई और इसकी पार्टनरशिप हुई है bitgert के साथ, है ना। नेक्स्ट अपडेट भी bitgert को लेके है, get ready for B rise second burn. जो सेकंड बर्निंग होने वाली है वो 28 फरवरी को होने वाली है, यानी इस मंथ के बिल्कुल एंड पे। और 4.5 मिलियन डॉलर से लेके 5 million dollar worth of B rise will be burn, making it the largest ever B rise burn. 5 million dollar के जो bitgert हैं, बी राइज जो हैं वो बर्न होने वाले हैं। इट्स अ बर्न डे, बहुत बड़ी बर्निंग है। To celebrate we are giving away five thousand dollar in share lucky winners. तो यहाँ पे आप पाँच हज़ार डॉलर भी जीत सकते हो, लेकिन 28 फरवरी की डेट नोट कर लो, बर्न डे है उस दिन। और 5 मिलियन डॉलर तक जो है यहाँ पे bitgert बर्न होने वाले हैं 28 फरवरी को। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अगर पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहते हैं यही बताइएगा, ठीक है। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।